हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो हम लोगों को बहुत सारी क्वेरीज जो है वो आ रही थी कॉन्टिन्यूसली इस एग्जाम के बारे में कि sir J and K Ladakh high court के द्वारा जो Junior Assistant की तकरीबन 200 प्लस वैकेंसीज निकली हैं, इसका एग्जाम किस महीने में हो सकता है, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, कितना पढ़े, कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े। और इसके अलावा जो एक बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रही है वो ये था कि एलिजिबिलिटी को लेके। तो देखो, मैंने एलिजिबिलिटी के लिए पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने क्लियर करा था कि जिन बच्चों के पास बीटेक में, कंप्यूटर SCIENCE में, IT में अगर डिग्री है तो वो लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास एक सब्जेक्ट था डिग्री के टाइम पे भी कंप्यूटर, तो आप भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों को एक डिप्लोमा सर्टिफिकेट चाहिए जो कि आप लोगों को मिल जाएगा, अगर आप लोगों ने करा है कहीं से तो आपको वो प्रोवाइड करवा देते हैं। इसके साथ साथ वहां पे मैंने उस वीडियो में आपको ये भी बताया था कि कितने महीने का, एक बच्चे की क्वेरी थी जिसमें उसने लिखा था कि मेरे पास तीन महीने का है तो ये क्या वैलिड होगा, तो वहां पे उसको रिप्लाई ऑफिशियल हेल्प डेस्क से ये मिला था कि आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में। सबसे पहली चीज, अगर आप लोग इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो इसकी क्लासेस जो हैं वो हमारी ऐप पे चल रही है। एक कंप्लीट कोर्स आपको मिल जाएगा जिसमें 50% डिस्काउंट अभी अवेलेबल है। ये थोड़े टाइम के लिए हम लोगों ने अवेलेबल करवाया था, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे। इस पर्टिकुलर कोर्स पे आप लोगों को देखो डिटेल में सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। जो चार कंपोनेंट है उसमें से तीन कंपोनेंट को मैं खुद डील कर रहा हूँ इस टाइम पे। आपको इंटरव्यू के लिए हर एक चीज जो जरूरी होगी वो करवा दी जाएगी। और इसके साथ साथ पीडीएफ नोट्स के साथ साथ जो हमारी टेस्ट सीरीज रहती है, अब यहाँ पे टेस्ट सीरीज की अगर मैं बात करूं तो आमतौर पे हम लोग सिलेबस खत्म होने के बाद टॉपिक टेस्ट शुरू करते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। हम लोग जो टॉपिक खत्म करेंगे उसको साथ साथ में उसके टॉपिक के टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवा लेंगे। जैसे अभी फॉर एग्जांपल नरेशन टॉपिक आपका खत्म हुआ था, उसके 70-80 प्लस आपको एमसीक्यूज जो है 50 लेक्चर 50 एमसीक्यूज की प्रैक्टिस लेक्चर के फॉर्म में करवाई गई, 80 की आपको टेस्ट की फॉर्म में करवाई गई ताकि आप लोग प्रैक्टिस करें। और हर कंपोनेंट के बाद आपको ये टेस्ट जो है वो मिलते रहेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे, अगर आपको ये ज्वाइन करना है आप ऐप को डाउनलोड कर, कर सकते हैं या फिर इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको टीम जो है वो गाइड कर देगी। अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले जो क्वेरी बच्चे बार बार पूछ रहे हैं कि सर ये एग्जाम कब होगा, मैंने पहले भी क्लियर करा है, वापस से एक बार आपको बता दूं कि हाई कोर्ट जो है, ठीक है, मैंने आपको ये पढ़ाया भी है, हमारे तीन अलग ऑर्गन्स आते हैं जिसमें गवर्नमेंट के, जिसमें जुडिशरी जो है वो अलग है। इसमें आप लोगों के कोड ऑफ कंडक्ट का या फिर इलेक्शंस का कोई असर नहीं है, ये अपनी रिक्रूटमेंट करवा सकते हैं। अब थोड़ा सा अगर प्रैक्टिकल चलते हैं, जो हमें भी हमारे सोर्सेज से पता चलती है चीजें, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं आप लोगों की जो लास्ट डेट है वो अक्टूबर फर्स्ट तक है, यानी कि अक्टूबर तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अभी सिर्फ एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो ओपन हुए हैं और आप लोग इसको अक्टूबर तक भर सकते हो। एक डेढ़ महीने का टाइम आप यहाँ से जो है ज्यादा से ज्यादा मान के चलो आपको मिलेगा। आप लोग वहां पे जो है उसके बाद मान लो जैसे एडवांस नोटिस आता है, आप लोगों को भी हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन पहले या एक महीना पहले बता दिया जाएगा कि आपका एग्जाम एक्सपेक्टेड जो है वो दिसंबर में कंडक्ट हो सकता है। अब यहाँ पे ये चीज ध्यान रखना, दिसंबर का जनवरी भी हो सकता है या दिसंबर का एंडिंग नवंबर भी हो सकता है। क्यों मैं इतनी जल्दी कह रहा हूँ, क्योंकि देखो हाई कोर्ट के अगर हम पुराने ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें तो ये जो है पेपर ज़्यादा डिले नहीं करता है, बहुत फास्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है यहाँ पे रहता है। आपकी नोटिफिकेशन आने के बाद आपका सिलेबस आउट हो चुका है। वही अगर हम JKSSB की बात करें तो CONSTABLE की नोटिफिकेशन को ढाई महीने होने को आए हैं, अभी तक उसका सिलेबस आउट नहीं हुआ। यहाँ पे नोटिफिकेशन आउट हुई है, सिलेबस आउट हो चुका है, लास्ट डेट खत्म होने के बाद हो सकता है आपको जल्दी ही एग्जाम के लिए एक एडवांस नोटिस आ जाए आपके एडमिट कार्ड के फॉर्म में, और दिसंबर तक हम लोग ये मान के चलते हैं कि हम लोगों का हो जाएगा। और हम लोगों की अब बात करें तो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि अक्टूबर एंडिंग तक, ठीक है, अक्टूबर एंडिंग या फिर नवंबर फर्स्ट वीक तक हम लोग कोशिश करेंगे कि हम इसका पढ़ने वाला सारा कंपोनेंट जो है वो खत्म कर दें, और उसके बाद आपके टेस्ट जो है वो चलाए जाएंगे ऐप के ऊपर। अब यहाँ पे पहली चीज तो मैंने आपको बता दी कि Expected Exam Month टारगेट करने के लिए हम लोग दिसंबर को लेके चलेंगे अपने दिमाग में कि इस टाइम तक हमें अपना पूरा तैयारी जो है वो खत्म कर देनी है, इंक्लूडिंग पेपर को किस तरीके से अटेम्प्ट करना है, स्ट्रेटजी क्या रहेगी, क्योंकि ये ओएमआर पेपर नहीं होगा, ठीक है, ये आपका सीबीटी पेपर है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है ये आपका। तो अब यहाँ पे क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि 70 प्लस आए। देखो 70 प्लस मैंने यहाँ पे ऐसे नहीं लिख दिया कि आप लोगों को लगे, इस एग्जाम में आप 70 प्लस लेके आ सकते हो। रीजन क्या है अब हम उस पर आते हैं, व्हाट टू प्रिपेयर को भी अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज, आपका 80 मार्क्स का जो पेपर है इसमें नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं, जिसपे बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम फेस करनी होती है। अब नेगेटिव मार्किंग नहीं होने का मतलब ये है कि आप लोगों को पेपर में 80 आउट ऑफ 80 ही अटेम्प्ट करने हैं। आप अपना गेस वर्क जो है वो यहाँ पे भर भर के, जो आप लोगों को हम लोग पहले पेपर में अवॉइड करने के लिए कहते हैं ना कि देखो आता है तो अटेम्प्ट करो, नहीं आता तो मत करो, बट यहाँ पे पूरी खुली छूट है हर एक बच्चे को, वो इस पे अटेम्प्ट कर सकता है 80 आउट ऑफ 80। लेकिन यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा सोच के जाएगा कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, हम जाएंगे पेपर में बैठेंगे अटेम्प्ट करेंगे क्वालिफाई करके आ जाएंगे। आपको पढ़ना पड़ेगा तभी ये क्वालिफाई होगा। अब यहाँ पे जो एक चेंज है, मेजर चेंज, वो क्या है मैं आपको बताता हूँ। 80 आउट ऑफ 80 में मैंने आपको 70 प्लस क्यों कहा, क्योंकि देखो जिस हिसाब से अगर मैं पिछले साल के पेपर की बात करूं तो पेपर का लेवल कहीं ना कहीं ईजी था, मॉडरेट भी नहीं कहूंगा मैं, ईजी पेपर था। और उस अप्रोच पे अगर हम लोग जाएंगे तो आपको इंटरव्यू में देखो फाइव इस टू वन की रेशो में बच्चा होगा, जिसमें 1000 बच्चा आप लोग मान के चल सकते हैं अप्रोक्सीमेट जो क्वालिफाई करेगा इंटरव्यू के लिए। लेकिन आपको एक और चीज क्लियर कर दूं, जिन एग्जाम्स में इंटरव्यू होता है उन एग्जाम्स में आपको ऐसा नहीं होगा कि आप 900 पे क्वालिफाई कर रहे हो और सीधा इंटरव्यू के बाद आप लोग जो है टॉप 50 में आ जाओगे, ऐसा नहीं होता। 20 नंबर का नो डाउट इंटरव्यू होता है, एक स्टैंडर्ड मार्क्स होते हैं जो हर एक बच्चे को मिलते ही मिलते हैं। उसके बाद जो बहुत अच्छा करता है तो उसमें प्लस वन टू थ्री फोर ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप लोग बाकियों से ले सकते हो। तो ये एक अप्रोच रहती है जो बाकी इंटरव्यूज की अगर मैं बात करूं जिसमें 20 नंबर का होता है, तो ये एक मान के चलते हैं कि 10 से एक नंबर फिक्स होता है जितने हर एक कैंडिडेट को मिलते ही हैं। कोई बच्चा बहुत एक्सट्रीमली अच्छा परफॉर्म करता है तो मान लो उसको 15-16 मिल जाएंगे, 17 मिल जाएंगे, 18 मिल जाएंगे। तो अगर कोई बहुत खराब भी करता है तो उसको 8-9 इतने मिलते हैं, और कोई एवरेज जो बच्चा चलता है उसको 12-13 तक नंबर मिल जाते हैं। तो ऐसे चलता है इंटरव्यू का भी एक सिनेरियो। लेकिन अब यहाँ पे अगर बात करें, एक चीज हमेशा आपको बता दूं, जिस भी पेपर में कट ऑफ की बात होती है, आपको जिसमें इंटरव्यू की बात होती है, आपको कट ऑफ से एटलीस्ट 10 नंबर ज्यादा चाहिए अगर आप लोग अपने आप को फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में देखना चाहते हो तो। तो यहाँ पे मेन टारगेट ये नहीं होना चाहिए कि हमें बस पेपर क्वालिफाई करके पहुंचना है। इंटरव्यू में आपको मिनिमम 10 नंबर ज्यादा चाहिए। अगर मान लो पेपर का कट ऑफ आपका 55 जाता है तो जो बच्चे 65 स्कोर कर रहे हैं वो बच्चों का चांसेस बनता है कि वो फाइनल लिस्ट में आएंगे। ठीक है, कोई 55 कट ऑफ गया है, किसी के 56 आए हैं, तो वो सिलेक्शन लिस्ट में नहीं होता है। ये भी याद रखना। ये चीज भी मैंने एक्सपीरियंस एक करी है। इनफैक्ट मेरे को इंटरव्यू में टॉप जो हाईएस्ट मार्क्स थे वो मिले थे, बट मेरा जो स्कोर था वो बिल्कुल कट ऑफ पे था। ये L I C W का पेपर था, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का पेपर था, उस केस में ही हुआ था। मेरे को पूरे नॉर्थ इंडिया में हाईएस्ट मार्क्स मिले थे इंटरव्यू में, लेकिन रिटन एग्जाम्स में मेरे मार्क्स बिल्कुल कट ऑफ पे थे, फिर भी मैं फाइनल लिस्ट में 2 नंबर से रह गया था। तो ये चीज आपको याद रखना। और रिटन एग्जाम बहुत एक मेजर रोल प्ले करेगा। अब यहाँ पे बात आती है कि सर प्रिपेयर क्या करें। ये 80 मार्क्स तो इन्होंने लिख दिए हैं जिसमें ये सब चीजें लिखी है। देखो जॉब रिलेटेड अवेयरनेस के अब आपको आइडिया हो चुका होगा। यहाँ पे कोर्ट रिलेटेड हम लोगों ने 150 से ज्यादा टर्म्स को भी डिस्कस करा है जो कोर्ट में यूज होती है। ठीक है, इसके अलावा हम लोगों ने अभी बात कर रहे हैं जुडिशरी के ऊपर। कल हम लोगों ने हाई कोर्ट को डिस्कस करा था, क्या सी, क्या रहता पूरा यहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट को डिस्कस करा था। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताऊंगा, यहाँ पे जो हम लोग अब डिस्कस करेंगे ना वो आएगा आपका सबऑर्डिनेट कोर्ट्स का, क्योंकि सबसे मेजर रोल यहाँ पे ना सबऑर्डिनेट कोर्ट्स का होगा, क्योंकि ये जो पोस्ट है ये आपके सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के लिए है, ना कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के लिए। तो यहाँ पे सबऑर्डिनेट कोर्ट को मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा कि किस तरीके से क्या-क्या जजेस होते हैं, कितने जजेस काम करते हैं, प्रोसेस क्या होता है, केसेस क्या होते हैं, जुवेनाइल केसेस के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये भी करना बाकी है। ये चीजें 10 में से 10 नंबर के लिए तो है ही है, बल्कि आपके जो इंटरव्यू के 20 नंबर है ना उसमें भी आपको यहीं से चीजें पूछी जा सकती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें जो मेजर रोल प्ले कर रही है सेक्शन वो है जनरल ENGLISH. इस पे हम लोग बिल्कुल बिल्कुल बेसिक से अभी काम कर रहे हैं और आपको भी बिल्कुल बेसिक से काम करना है। आपको ये सारी चीजें जो दी गई हैं इसको पढ़ना है। खासतौर पे आपको जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इन टॉपिक्स पे तो काम करना ही है। Factual understanding of events, date, people, idiom phrases, idiom phrases कर चुके हैं हम लोग 300।
नरेशन कर चुके हैं, टेंसेज आपका चल रहा है, जैसे टेंसेज खत्म होगा इसके भी टेस्ट आ जाएंगे। और अभी जनरल नॉलेज की बात करूं, एक तो अभी आप लोगों को मंथली और वीकली जो है करंट अफेयर्स मिले थे, लेकिन अब एक स्पेशल एडिशन इसमें मैं करने वाला हूं जिसमें मैं आपको अलग अलग इवेंट्स के ऊपर, जैसे मान लो इस साल पूरे साल जीआई टैग्स कितने मिले, मिलिट्री एक्सरसाइजेस कौन कौन सी हुई, इंडेक्स में रैंकिंग क्या क्या आई इंडिया की, तो ये ना एक अलग अलग वीडियोस में बना दूंगा ताकि आपको याद करना आसान हो जाएगा चीज़ों को। कुछ बहुत मेजर इवेंट्स हुए, जैसे कि आपका ओलंपिक्स में क्या हुआ, पैरालंपिक्स में क्या हुआ, किसने मेडल जीते, तो ये तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। ये दो पार्ट भी मैं आपके साथ जल्दी ही जो है आपके साथ कवर करवा दूंगा इसी में। अब टारगेट मैं ये रखूंगा कि मैं ना पहले आपको अक्टूबर महीने तक का सारा करवाऊंगा, जनवरी से लेके अक्टूबर तक का एक वीडियो की फॉर्म में करवा दूंगा, और फिर अगर कोई उसमें नवंबर या दिसंबर में एडिशन होता है तो उस पर एक छोटा सा लेक्चर बना के या तो स्टैटिक जीके की उसको एक पीडीएफ में आपको अलग से प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन ये लेक्चर सीरीज आप लोगों की मैं हो सकता है नेक्स्ट वीक से ही शुरू कर दूं। अब बात करते हैं पार्ट थर्ड के ऊपर, कंप्यूटर, जो कि पंद्रह मार्क्स का है। देखो यहाँ पे बेसिक कंसेप्ट लिखे हैं, तो हम लोग बेसिक कंसेप्ट से थोड़ा सा इसको एडवांस लेवल पे करेंगे, ताकि अगर पेपर में इनकेस मान लो पंद्रह में से दस क्वेश्चंस तो पिछली बार भी बहुत बेसिक थे, अगर मान लो कोई तीन चार क्वेश्चंस आपके डिफिकल्ट बनाने की कोशिश करता भी एग्जामिनर, तो उसको हम लोग अच्छे से पढ़ के अप्रोच करेंगे और वो वहां पे हम लोग एक लीड लेने की कोशिश करेंगे। बाकी बच्चे पेपर का सिलेबस इसमें इतना ज्यादा नहीं है, एक सिलेक्टिव अप्रोच, एक स्मार्ट अप्रोच जो है वो आपको यहाँ पे 70 प्लस दिलवा सकती है। बाकी अक्टूबर एंडिंग तक, जैसे मैंने आपको कहा ना, अक्टूबर एंडिंग तक या नवंबर फर्स्ट वीक तक हम इसको खत्म करेंगे, फिर होगा टेस्ट। आप लोगों को जो टेस्ट होंगे वो ऐप पे दे सकते हो, लैपटॉप पे दे सकते हो। आपको उसके बाद यहाँ पे अपना एक जो है ना करंट रैंक देखने को मिलेगा, जो कट ऑफ हम लोग एनालिसिस वीडियो में डिस्कस करते हैं ना, आपको उसको भी उसमें भी अपने आप को प्लस टेन लाने की कोशिश करनी है, क्योंकि आपको बता दें कि जितना बच्चा सीरियस बच्चा पेपर देता है उतना बच्चा हमारे साथ तैयारी करता है। तो एक रियल टाइम एनालिसिस आप लोगों को कहीं ना कहीं जो है वो मिल जाता है कि क्या कंपटीशन चल रहा है, कितनी तैयारी अभी और करनी है और कितने आपको मार्क्स और लेके आने हैं। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि देखो JKSSB के Junior Assistant की बात करूं तो उसमें पहले टाइपिंग था, उसके बाद आपका ओएमआर बेस्ड पेपर था, और उसमें भी वैकेंसीज कहीं ना कहीं सेम थी, और यहाँ पे भी वैकेंसीज ऑलमोस्ट सेम है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है हर उस बच्चे के लिए जो इसके लिए एलिजिबल है। और सबसे जो अच्छी चीज मेरे को खुद ये लगती है कि इसका प्रोसेस ना फालतू में डिले नहीं करता है। एक्सपेक्टेड है कि मार्च महीने से पहले पहले इंटरव्यू के साथ साथ आपको आपकी ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी, क्योंकि ट्रांसफर जो है वो कहीं ना कहीं मार्च में ड्यू रहती है। तो वहां से उससे पहले ही आप लोगों की जो है अपॉइंटमेंट, इंटरव्यू सब खत्म हो जाएगा और आप लोगों के पास आने वाले चार या पांच महीने के अंदर अंदर आपके पास एक जॉब होगी। तो ये टारगेट लेके आप लोग तैयारी को फोकस करो, शुरू करो, क्योंकि देखो अभी इलेक्शन चल रहे हैं, इलेक्शंस के बाद वैकेंसीज आएंगी, उसके बाद आप लोगों का नोटिफिकेशंस के बाद आप लोगों का पेपर होगा, तो बेटर है कि अभी क्यों ना हम लोग एक एग्जाम पे फोकस करके उसको क्वालिफाई कर ले। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी जो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि कितना टाइम मिलेगा, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। स्ट्रेटेजी मैंने आपको बता दी है पूरा डिटेल में, और इसमें इस पर्टिकुलर एग्जाम में ये तीन कंपोनेंट मैं खुद डील करूंगा। तो ये आप लोगों को अब आइडिया हो चुका होगा कि पाँच से छः साल में मैं कैसा पढ़ाता हूँ। तो इस पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक जस्टिस आप लोगों के साथ हो और पेपर में आप लोगों के साथ साथ जो हमारी तैयारी है वो भी हमें रिजल्ट दे के आए, क्योंकि Junior Assistant में जो JKSSB का हुआ था उसमें रिजल्ट बहुत अच्छा आया था। अगला टारगेट हम लोगों का Junior Assistant High Court का है। तो आप लोग अपने एंड से मेहनत डबल रखिएगा, हमारे एंड से मेहनत किसी भी तरीके से कम नहीं होगी, इसकी मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। बाकी अगर आप में से कोई बच्चा भी इसको ज्वाइन करना चाहता है तो आप लोगों को ये कोर्स हार्डली अभी पाँच सौ छः सौ रुपये में जो है वो मिल जाएगा, जिसमें टेस्ट सीरीज सब कुछ इंक्लूडेड होगा। इतने में मार्केट में आपको बुक भी नहीं मिलेगी जितने में हम लोग आपको ये सारी चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करवा देंगे। आप लोग TRIPLE S ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप आईफोन यूजर्स हैं तो आप माई इंस्टीट्यूट ऐप को डाउनलोड करो और उसके बाद एक ओ आर जी कोड मांगा जाएगा जो है आर ए एफ क्यू ओ, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हो, जिसपे आपको हमारी टीम जो है कोशिश करती है कि जल्द से जल्द हर एक जो डाउट है उसको रिजॉल्व करा जाए। तो बाकी ऑल द वेरी बेस्ट। और ये आपके कुछ कॉमन क्वेश्चंस थे, हर एक बच्चे को रिप्लाई करना मुश्किल हो रहा था, तो हम लोगों ने एक वीडियो में ही इसको यहाँ पे कवर कर दिया है। तो किसी के कोई और डाउट होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, हम कोशिश करेंगे कि वहां पे आपको रिप्लाई कर दें। Okay guys, bye bye, take care, all the very best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, take care.